स्वागत है आपके अपने चैनल ऑल अबाउट Fastag में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। कर्मचारी pension योजना एम्प्लॉय pension स्कीम राष्ट्रीय संघर्ष समिति ने न्यूनतम मासिक pension को एक हज़ार रुपये के मौजूदा स्तर से बढ़ाकर सात हज़ार पाँच सौ रुपये करने की चेतावनी दी है। इसके समिति ने श्रम मंत्रालय को पंद्रह दिन का नोटिस दिया है। EPS pension pension फंड समिति ने कहा कि अगर मांग पूरी नहीं होने पर देशव्यापी आंदोलन किया जाएगा। कर्मचारी pension योजना एम्प्लॉय pension स्कीम सेवानिवृत्ति कोष निकाय कर्मचारी भविष्य निधि संगठन epfo की तरफ से संचालित की जाती है। इसके तहत 6 करोड़ से अधिक शेयर होल्डर्स और 75 लाख EPS pension pension fund भोगी लाभार्थी आते हैं। केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव को सोमवार को लिखे पत्र में संघर्ष समिति ने कहा है कि कर्मचारी pension योजना एम्प्लॉय pension स्कीम pension भोगियों की pension राशि बहुत कम है, साथ ही चिकित्सा सुविधाएं भी सीमित हैं। इस वजह से EPS pension pension फंड भोगियों की मृत्यु दर बढ़ रही है। पत्र में कहा गया है कि यदि इस EPS pension pension फंड राशि में पंद्रह दिन के अंदर बढ़ोतरी की घोषणा नहीं की गई तो देशव्यापी आंदोलन किया जाएगा। कर्मचारी pension योजना एम्प्लॉय pension स्कीम के पेंश आंदोलन के तहत रेल और सड़क परिवहन को रोकना और सामूहिक आमरण अनशन जैसे कदम उठाने की चेतावनी दी गई है। समिति ने नियमित अंतराल पर घोषित महंगाई भत्ते के साथ न्यूनतम EPS pension pension फंड को एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर सात हज़ार पाँच सौ रुपये करने की मांग की है। इसके साथ ही समिति ने उच्चतम न्यायालय के 4 अक्टूबर 2016 और 4 नवंबर 2022 के फैसलों के अनुरूप वास्तविक वेतन पर कर्मचारी pension योजना एम्प्लॉय pension स्कीम में pension भुगतान की मांग भी की है। दोबारा मुलाकात होगी ऐसे ही किसी नए अपडेट के साथ।